दोस्तों, यूएसए ने 200 मिलियन डॉलर्स अलॉट किए हैं pakistan के लिए और उसका रीज़न सुनकर ना आप एकदम हैरान हो जाओगे। खुद यूएसए में कई लोग बहुत गुस्सा है बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के इस डिसीजन को लेकर। आगे हम इस वीडियो में जानेंगे कि यूएसए ने क्या रीजंस दिए हैं pakistan को इतना ह्यूज अमाउंट देने के लिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं पूछूंगा आपसे एक सवाल, और क्वेश्चन ये है कि हाल ही में इंडियन नेवी में इंडक्ट हुआ है एक डिस्ट्रॉयर शिप, आपको बताना है इस शिप का नाम। और इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको कोई ऑप्शन नहीं दूंगा क्योंकि मैंने इस पर एक डिटेल्ड वीडियो पहले भी बना रखी है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हम जानेंगे वीडियो के एंड में। तो देखिए, यूएसए ने ना एक अजीब सा बहाना लिया है pakistan को ये अमाउंट अलॉट करने के लिए। यूएसए ने यहाँ ये कहा है कि हम pakistan को 200 मिलियन डॉलर्स इसीलिए दे रहे हैं ताकि pakistan को हेल्प मिले उनके देश में gender equality को प्रमोट करने में, यानी कि इनके देश में जो मेल और फीमेल के बीच डिफरेंस है उसको कम किया जा सके। लेकिन बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के इस मूव को लेकर यूएसए के पार्लियामेंट मेंबर्स भी गुस्सा है, क्योंकि पिछले साल इसी रीजन के लिए यूएसए ने pakistan को सिर्फ 10 मिलियन यूएस डॉलर्स प्रोवाइड किए थे, लेकिन अब ये अमाउंट सीधा बढ़ाकर 200 मिलियन यूएस डॉलर्स कर दी गई है। और यूएसए के लोग यहाँ बोल रहे हैं कि gender equality प्रोग्राम वो भी pakistan जैसे देश में और यूएसए के टैक्स पेयर्स के पैसे से हम ऐसा कर ही क्यों रहे हैं, यूएसए को क्या लेना देना pakistan में क्या हो रहा है। यूएसए के लोगों का ऐसा इसलिए कहना है क्योंकि इनको पता है कि ये जो पैसा pakistan को मिलेगा वो कभी भी सही कामों में इस्तेमाल नहीं होने वाला, ये पैसा सीधा जाएगा करप्ट लोगों की जेबों में। आप सभी को पता होगा हाल ही में काफ़ी आर्टिकल छपे थे कि जब जनरल बाजवा रिटायर हुए तो इनकी जो बेटी है उनकी नेटवर्थ थी एक बिलियन यूएस डॉलर्स और खुद बाजवा के नाम काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ हैं दूसरे देशों में, और बाजवा अपनी सैलरी से कभी भी इतना पैसा इकट्ठा नहीं कर पाते। ना सिर्फ पाकिस्तानी आर्मी के जनरल, इवन यूएसए के जनरल भी इतना पैसा इकट्ठा नहीं कर सकते उनकी सैलरी से। अब आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हो कि दूसरे देशों से भीख में मांगे पैसे pakistan में जाते कहाँ हैं। अब मैं आपको ये भी बता दूं कि जिस तरीके से इंडिया अपनी फॉरेन पॉलिसी फॉलो कर रहा है, यूएसए की बातें नहीं मानकर लगातार रशिया को सपोर्ट करते हुए उससे ऑयल खरीदे जा रहा है, इसी को काउंटर करने के लिए हो सकता है कि यूएसए pakistan को बिलियंस ऑफ डॉलर्स ऐसे ही ग्रांट दे रहा हो। और सिर्फ इतना ही नहीं, मैं आपको बता दूं आने वाले साल में यूएसए बिलियंस ऑफ डॉलर्स भी ग्रांट में देगा pakistan को, और बहाने भी ऐसे ही देगा, फॉर एग्जांपल काउंटर टेररिज्म के लिए, विमेन स्टेटस अपलिफ्ट करने के लिए, डेमोक्रेसी बचाने के लिए। तो ऐसे बहाने यूएसए लगातार देता रहेगा। लेकिन यहाँ पर आप ये पूछ सकते हो कि क्या ये सारा पैसा pakistan को मिल चुका है? तो देखिए, अभी पूरे तरीके से पार्लियामेंट में ये पैसा पास नहीं हुआ है, लेकिन पूरे पूरे चांसेस है कि pakistan को ये पैसा मिल जाएगा। तो अब ये देखना होगा कि आगे यूएसए और क्या बहाने लगाकर pakistan को फंड करता है और इंडिया का इस पर क्या रिएक्शन होना चाहिए, आप सभी कमेंट करके बताइए। अब जान लेते हैं हम इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर है आईएनएस मुर्मुगांव। आईएनएस मुर्मुगांव जो कि एक डिस्ट्रॉयर शिप है जो काफ़ी सारे एडवांस्ड फीचर से लैस है। तो यहाँ करते हैं हम इस वीडियो का अंत। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like, subscribe, share and comment. Thank you.